Hello everyone, तो आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रहा हूँ कहानी है एक blind girl, एक अंधी लड़की के बारे में वे लड़की बहुत निराश होती है अपनी जिंदगी से, बहुत परिशान होती है क्योंकि उसे दिखाई नहीं देता था दिखाई ना देने के कारण वे सिर्फ इस दुनिया में एक ही व्यक्ति पर विश्वास करती थी जो था उसका प्रेमी, क्योंकि उसका प्रेमी हमेशा उसका साथ देता था और मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़ा रहता था एक दिन वे लड़की अपने प्रेमी से कहती है कि अगर उसे दिखाई देता तो वे उससे शादी कर लेती ये सुनकर प्रेमी बहुत खुश होता एक दिन उस लड़की को कोई व्यक्ति आँखे दान कर देता है आखे मिलने पर वे लड़की बहुत खुश होती है क्योंकि वो आप सब कुछ देख सकती थी अब उसका प्रेमी उससे पूछता है कि तुमें सब कुछ दिखाई दे रहा है तो क्या तुम उससे शादी करोगी लड़की ये सुनकर बहुत खुश होती है लेकिन जब लड़की को पता चलता है कि उसका प्रेमी अंदा है तो वो बहुत हैरान होती है अब वे लड़की उस प्रेमी से ये कहती है कि मैं तुम से शादी नहीं कर सकती हूँ क्योंकि तुम अंदे हो लड़का ये सुनकर पहले तो हैरान होता है फिर आँखों में आँशू लिये वहां से चला जाता है और कुछ दिनों बाद वे लड़का एक पत्र में लिखता है और उसे कहता है कि बस तुम मेरी आँखों का खयाल रखना ये सुनकर लड़की बहुत रोती है और उसे बहुत दुख होता है तो इस कहानी से हमें ये सिक्षा मिलती है कि अगर आपकी प्रस्तितियां बदल जाएं तो आपका मन भी बदल सकता है अपने मन पर कंट्रोल करना सीखिए अगर वो लड़की अपने मन पर कंट्रोल करती तो उस लड़की को कभी नाखोती अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए तेंक यू बेरी मच